POCO M6 5G और जो कि बजट फ़ोन है, gaming फ़ोन बजट के अंदर, और जो आपके दस हज़ार के अंदर मिलता है ये gaming फ़ोन। और इसका प्राइस बहुत ही कम है और देखने में बहुत ही शाइनिंग है। ये लगभग आपका जो रियलमी का इलेवन एक्स या फिर ये आपका जो सिक्सटी एक्स का कॉम्बिनेशन का कुछ कलर है और नीचे में आपका टाइप सी पोर्ट और ऊपर में हेडफोन जैक मिल जाता है, साइड में स्विच और कैमरा क्वालिटी ओके है और डिज़ाइन तगड़ा है। इस प्राइस के अंदर ये जो डिज़ाइन क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। इसमें आपको कवर नहीं मिलता है और USB to type C आपका जो एक चार्जिंग केबल और जो नॉर्मल सा चार्जर आपको दिया जाता है। और ये फ़ोन के अंदर आप गेम चला सकते हो। चार जी बी रैम है और एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ आता है और बैक का जो फिनिशिंग है बहुत ही बढ़िया है और बहुत ही अच्छा क्वालिटी का फ़ोन है। लेकिन ये जो पोको में ज़्यादातर होता है, एक साल डेढ़ साल चलने के बाद दिक्कतें आती है। लेकिन आपका अगर प्राइस देखो तो एक साल चलना तो बहुत बड़ा है। और इसके हिसाब से इसका जो बैक का कैमरा का डिज़ाइन है वो मेरे को बहुत अच्छा लगा। और साइड में आपका वॉल्यूम स्विच के नीचे फिंगरप्रिंट मिल जाता है और नीचे में टाइप सी हेडफोन के जैक के पास माइक्रोफोन और स्पीकर का पोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। और फ़ोन में एक दिक्कत ये है कि ये नया फ़ोन है जो ऑन करने के टाइम बहुत टाइम लेता है और ऑन करने के बाद सेटअप करने में भी बहुत टाइम लेता है। इसका कुछ ऐप है, आप उसको सिलेक्ट अगर ना करोगे तो फ़ोन ऑन नहीं होता है। तो ये मेरे को प्रॉब्लम लगा क्योंकि ऐसा होना नहीं चाहिए था। मेरे को मेरे हिसाब से मैं ऐप रखूँगा, वो ऐप को परमिशन देने के बाद फ़ोन ऑन होता है या फिर ऐप डाउनलोड करने के बाद फ़ोन आपका ऑन हो जाएगा। और ऑन होने में बहुत टाइम लिया और फ़िलहाल हमारा जो फ़ोन है वो ऑन होके ये जो ऐप सिलेक्ट करोगे तभी फ़ोन आपका सेटिंग पे आएगा। तो ये जो सेटिंग ओके हो गया। और एक चीज़ मेरे को दिक्कत लगी, फ़ोन को आप वाईफाई कनेक्शन अगर नया दो तो फ़ोन ऑन नहीं होगा। वाईफाई कनेक्शन देने के बाद आपका जो जो, जो जीमेल का प्रोसेस है वो आगे बढ़ेगा, नहीं तो आपका जो नहीं फ़ोन ऑन पूरी तरह से ऑन नहीं होगा। वाईफाई देना ज़रूरी है। तो उसके बाद हमारा जो फ़ोन है ऑन हो चुका है और इसका जो बिल्ड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। लेकिन पोको की फ़ोन में जो आता है ज़्यादातर ये इसमें परेशानी एक डेढ़ साल बाद आता है। और फ़ोन नया फ़ोन है तो इसमें आप लैग तो नहीं दिखोगे, लेकिन इसका जो फोर जी बी रैम के मुताबिक बहुत ही परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया है। और इसका जो एकदम से सटासट काम करता है ये फ़ोन। और सेटिंग में अगर आप देखोगे तो ये एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज और जो चार जी बी मेमोरी के साथ आता है। और इसका जो अपडेट है फ़िलहाल अभी तक नहीं आया हुआ है, अपडेट देना पड़ेगा। और स्टोरेज आप देख सकते हो बाईस जी बी ऑटोमेटिकली आपका खा खा रखा है वो जो एक्स्ट्रा वगैरह ऐप के थ्रू। ये चीज़ मेरे को प्रॉब्लम लगा, क्योंकि इतना मेमोरी कंज्यूम नहीं करना चाहिए था। वो एक्स्ट्रा वाला जो इतना भी ऐप है वो उसको आप अनइंस्टॉल कर सकते हो तो आपका आपका जो स्टोरेज है वो ज़्यादा स्पेस रहेगा। तो फ़ोन में बहुत प्राइस के हिसाब से बहुत बढ़िया है। ये आपको लगभग दस हज़ार नौ हज़ार सात सौ, नौ हज़ार आठ सौ के अंदर मिल जाता है। और ऑनलाइन में इसका जो वैल्यू है दस हज़ार पाँच सौ का आसपास है। और इसका जो कैमरा क्वालिटी है प्राइस के हिसाब से बढ़िया है। प्राइस देखोगे और कैमरा देखोगे तो प्राइस के हिसाब से बढ़िया है। ये ऐसा तो नहीं है कि आपको आईफोन जैसा मिल जाएगा कि इसका प्राइस के हिसाब से कैमरा जो है वो बहुत ही तगड़ा है। हल्का सा जो नॉइज़ है इसमें वो थोड़ा सा शार्पनेस का प्रॉब्लम है, लेकिन कैमरा क्वालिटी फ्रंट कैमरा या फिर बैक कैमरा हो, लो लाइट हो या फिर आ, आपको ज़्यादा लाइट हो तो उसमें आपको दिक्कतें नहीं आएगी, क्योंकि कैमरा का क्लियरिटी है वो बहुत बढ़िया है। और ऐसा है कि नए नए फ़ोन में थोड़ा सा तो क्लियरिटी ज़्यादा मिलता है, लेकिन बाद में आपका कैमरा क्या परफॉर्मेंस करेगा वो पता नहीं। लेकिन प्राइस के हिसाब से gaming फ़ोन है और फोर जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी के। आ,